आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो old method है shuttering का, जो कि गांव में यूज़ किया जाता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। Welcome to BuildTech, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें, नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हम अपने चैनल पर सिविल इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर और इंटीरियर से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। आज की वीडियो में हम इससे तीन पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट हमारा होगा कि इस टाइप की shuttering को हम बनाते कैसे हैं। दूसरा पॉइंट यह होगा इसके एडवांटेज क्या हैं। तीसरा पॉइंट यहाँ पर यह होगा कि इसके डिसएडवांटेज क्या हैं। आइए हम पहले पॉइंट को शुरू करते हैं। इस shuttering को कैसे बनाते हैं। इस shuttering को बनाने के लिए आपको जो है bamboo की ज़रूरत पड़ती है और बाकी जो ब्रिक है और मड है ये तो साइड पर अवेलेबल होता ही है। आप bamboo के टुकड़े को यानी बांस की लकड़ी को लेते हैं और जिस दिन जितनी उसकी लंबाई होती है उसके हिसाब से आप ब्रिक का सपोर्ट बनाते हैं। ब्रिक को जो है रफली एक पिलर की तरह शेप देकर उसे जो है नीचे आप रख देते हैं। उसके ऊपर से आप जो है मिट्टी लगाते हैं। फिर मिट्टी के ऊपर आप जो है उस bamboo को लगा देते हैं। Bamboo को लगाने के बाद फिर उसके ऊपर आप जो है फिर मिट्टी की लेयर लगाते हैं। ये देखिए आपकी मिट्टी की लेयर इस पे जो है वीडियो में स्क्रीन पर दिख रही है। मिट्टी की लेयर लगाने के बाद फिर उसके ऊपर आप जो है ब्रिक वर्क करते हैं। कभी-कभी ब्रिक को जो है मड मोर्टार से भी बनाया जाता है, यानी गारा की जुड़ाई कर दी जाती है ताकि ये इधर-उधर भागे ना और फिनिशिंग भी कुछ हद तक इम्प्रूव हो जाए। इसको जो है दोनों साइड से ईंटों की दीवार बना लेते हैं, उसमें मोर्टार का भी यूज़ कर लेते हैं, मड मोर्टार का, या कभी-कभी बिना जल्दी हो तो बिना मोर्टार का भी बना लेते हैं। नाली नुमा आकार बना लेते हैं। फिर बीच में हम जो है इसके रिंग को रख देते हैं, फिर इसके जो है बीम की कास्टिंग हो जाती है। ये था इसका बनाने का मेथड। अब आइए हम इसके एडवांटेज की बात करते हैं। एडवांटेज में ये shuttering जो है काफ़ी सस्ती पड़ती है, क्योंकि इसमें हमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो है लेने की ज़रूरत नहीं है। इस यहाँ पे सिर्फ एक्स्ट्रा आपका बांस है, bamboo, जो कि जो है काफ़ी सस्ता मिल जाता है। दस या पंद्रह रुपया सैकड़ा के हिसाब से जो है ये एकड़ bamboo मार्केट में अवेलेबल है, जो मिल जाता है। इसको जो हम किराए पे लेते हैं, बाकी ब्रिक है और मिट्टी है जो साइड पर ही मिल जाती है। ये shuttering हमारी काफ़ी सस्ती पड़ती है और जहाँ पर आपको प्लाईवुड और स्टील की shuttering अवेलेबल नहीं है वहाँ पर आप इसे इजीली बना सकते हैं। अब आइए हम इस इस shuttering के डिसएडवांटेज के बारे में बात करते हैं। इसका डिसएडवांटेज दो है। पहले तो ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं जो साइड में इसके ब्रिक होते हैं, जो कि कंक्रीट की स्ट्रेंथ के लिए अच्छा नहीं माना जाता है।
दूसरा डिसएडवांटेज इस टाइप की shuttering का ये है कि इसमें फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है। ब्रिक जो है चारों तरफ से इस पर छपे हुए दिखाई देते हैं। ये देखिए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और कहीं-कहीं पर आपको गंजी रोड़ी भी दिखती है, क्योंकि इसको अगर आप ज़्यादा वाइब्रेट करेंगे तो ये ब्रिक जो है बाहर की तरफ निकल जाते हैं। फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।